अमेरिका ने Ukraine को सैन्य मदद देने के नाम पर हाथ खड़े कर दिए हैं। अमेरिकी राष्ट्रपति Joe Biden ने कहा है कि अमेरिका Ukraine में अपनी सेना नहीं भेजेगा। अमेरिकी न्यूज़ चैनल सीएनएन के मुताबिक भारतीय समयानुसार गुरुवार देर रात Joe Biden ने अमेरिका के लोगों को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने कहा, हमारी सेना रूस Ukraine युद्ध में न शामिल है और न ही होगी। मैं आपको बताना चाहता हूं कि अमेरिकी सेना Ukraine में रूस से लड़ने के लिए यूरोप नहीं जा रही है, बल्कि हमारे नाटो सहयोगियों की रक्षा करने वहां जा रही है। हमारी सेना नाटो के क्षेत्रों की हर एक इंच जमीन की रक्षा करेगी। वो वहां जाकर पूर्वी यूरोप के हमारे सहयोगियों लातविया, इस्टोनिया, लिथुआनिया, पोलैंड और रोमानिया को आश्वस्त करेगी। मैं स्पष्ट करना चाहता हूं कि ये हमारी तरफ से पूरी तरह से एक डिफेंसिव कदम है। हमारा रूस से लड़ने का कोई इरादा नहीं है। बाइडेन ने अमेरिकियों से कहा कि अमेरिका पर भी इस युद्ध का असर पड़ सकता है। गैस सहित कई चीजों के रेट बढ़ सकते हैं। हालांकि उन्होंने कहा, Ukraine में फंसे अमेरिकी नागरिकों की सुरक्षा हमारी प्राथमिकता है। हम रूसी साइबर हमलों का जवाब देने के लिए भी तैयार हैं। इस दौरान Joe Biden ने एक बार फिर Ukraine पर हमले को लेकर रूस की निंदा की और कहा कि वे रूसी राष्ट्रपति से इस मसले पर बात नहीं करेंगे। उन्होंने कहा, हमें पहले से अंदेशा था कि रूस Ukraine पर हमला करेगा। Putin हमलावर हैं, उन्होंने युद्ध के रास्ते को चुना। ये एक पूर्व नियोजित हमला है जिसकी योजना महीनों से बनाई जा रही थी। वह पहले के सोवियत संघ को फिर से स्थापित करना चाहते हैं। उनसे बात करने की मेरी कोई योजना नहीं है। मुझे लगता है कि उनकी सोच वैसी बिल्कुल नहीं है जैसी हमारी है, लेकिन ये तय है कि Vladimir Putin और उनके देश को इस हमले के नतीजे भुगतने होंगे। दुनिया के ज़्यादातर देश रूस के खिलाफ हैं। हम रूस पर कड़े प्रतिबंध लगाने जा रहे हैं। अमेरिकी राष्ट्रपति Joe Biden ने रूस पर नए प्रतिबंध लगाने की भी घोषणा की। इसकी जानकारी देते हुए उन्होंने कहा, हम दुनिया की सात बड़ी अर्थव्यवस्थाओं के संगठन जी सेवन में देशों के साथ मिलकर रूस को जवाब देने जा रहे हैं। सभी में सहमति बनी है कि वो डॉलर, यूरो, पाउंड और येन में बिजनेस करने की रूस की क्षमता को सीमित करेंगे। वीटीबी समेत रूस के चार और बैंकों पर प्रतिबंध लगाए जाएंगे। रूस और Ukraine पर आपको हम लगातार अपडेट देते रहेंगे। देखते रहिए The Lallantop. मेरा नाम है सुमित, शुक्रिया।